नमस्कार, मैं हूँ Pankaj Mathpal और आज इस video में मैं दूँगा आपके कुछ और सवालों के जवाब। तो शुरू करते हैं ये सवाल जवाब का सिलसिला और लेते हैं एक एक करके कुछ सवाल। पहला सवाल मैं जो ले रहा हूँ ये पूछा है अमित सिंह चौहान ने। अमित सिंह जी, आपने अपना portfolio शेयर किया है और बताया है कि Nippon India small cap fund में आप एसआईपी कर रहे हैं थ्री थाउजेंड पर मंथ की, क्वांट स्मॉल कैप फंड में three thousand, Tata small cap fund three thousand, H D F C mid cap fund three thousand, S B I mid cap fund three thousand और बीस साल का आपका नज़रिया है और आप चाहते हैं कि मैं आपका portfolio रिव्यू करूं। अमित जी, मैं आपको बता दूं कि Nippon India small cap fund ने लास्ट वन ईयर में अराउंड फिफ्टी परसेंट का रिटर्न डिलीवर किया है। वहीं क्वांट स्मॉल कैप फंड ने भी fifty percent, Tata small cap fund ने around thirty six percent, H D F C mid cap opportunities fund का रिटर्न रहा है अराउंड फोर्टी सिक्स परसेंट और S B I mid cap fund का रिटर्न है करीब थर्टी फाइव परसेंट। ये मैं बता रहा हूँ as per N A V of twenty eight December two thousand twenty three. तो आप क्योंकि लास्ट वन ईयर में इन schemes ने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है तो आप खुश भी काफ़ी होंगे इस परफॉर्मेंस से। लेकिन मैं आपको एक बात यहाँ पर ज़रूर बताना चाहूँगा कि अलग-अलग बिजनेस साइकिल्स होती हैं इकोनॉमी में और अलग-अलग टाइम पर अलग-अलग सेक्टर्स और अलग तरह के मार्केट कैप्स एक दूसरे से बेहतर परफॉर्म करते हैं। लेकिन ये सोचकर कि स्मॉल कैप या मिड कैप ने लास्ट वन ईयर में बहुत ही अच्छा रिटर्न दिया है तो आगे भी ऐसा ही रहेगा, ऐसा सही नहीं है। क्योंकि जैसे हमने देखा कि अभी लार्ज कैप में उतनी ज़्यादा ग्रोथ नहीं देखी गई जितनी कि स्मॉल कैप मिड कैप में, और उम्मीद है कि आने वाले आ, कुछ समय आप लार्ज कैप में, स्पेशली यदि बात करूँ 2024 की, तो लार्ज कैप में आपको अधिक ग्रोथ देखने को मिलेगी, ऐसा मेरा अनुमान है। तो portfolio में large cap, mid cap, small cap सभी तरह के mutual funds होने चाहिए। और होता यह है कि मान लीजिए आपने स्मॉल कैप में बहुत ज़्यादा एक्सपोजर लिया हुआ है और फिर मार्केट में गिरावट आती है, तो ऐसा भी हो सकता है कि तीन चार साल वहाँ पर आप ग्रोथ ना देखें, जो लॉस हुआ है उसको रिकवर करने के लिए भी बड़ा टाइम लग जाए। क्योंकि मैं कई साल से आ, मार्केट में हूँ और लास्ट पंद्रह साल से टीवी पर शोज़ करता हूँ, तो मैंने बहुत सारे आ, ऐसी क्वेरीज, ऐसे क्वेश्चंस आंसर किए हैं। तो मुझे याद है उदाहरण के तौर पर डीएसपी माइक्रो कैप फंड। एक टाइम था फंड की परफॉर्मेंस बहुत अच्छी थी, तो हर व्यूअर यही सवाल पूछता था कि क्या मैं इस फंड को अपने portfolio में शामिल कर लूं या मैंने ऑलरेडी शा, शामिल किया हुआ है इसको और बढ़ा दूं। और उसके बाद वहां पर तेज गिरावट आई। जब गिरावट आई तो उसके बाद सबका यही क्वेश्चन था कि क्या मैं इससे निकल जाऊं। तो जब तेज़ी हो तब एंटर करना और फिर जब गिरावट हो जाए तब आप निकलने की सोचें, तो फिर आपका जो वेल्थ क्रिएशन का गोल है वो अचीव होना मुश्किल हो जाएगा। मैं ये इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि आपने मेंशन किया है कि आपका नज़रिया 20 साल का है, तो 20 साल में डेफिनेटली फंड्स अच्छे हैं। अगर आप रिस्क लेने को तैयार हैं तो कोई दिक्कत नहीं है, इनकी एनएवी कम भी होगी, आप बने रहेंगे तो बेशक लॉन्ग टर्म में पैसा बनेगा। लेकिन होता यह है कि इतना पेशेंस अक्सर और मोस्ट ऑफ इन्वेस्टर्स के पास नहीं होता है। और जब कोई फंड कुछ समय के लिए परफॉर्म नहीं करता है, यानी कि 2-3 साल के लिए, फिर इन्वेस्टर्स वहाँ से एग्जिट कर जाते हैं। फंड की परफॉर्मेंस नहीं आ रही है क्योंकि इसे मैनेज नहीं किया गया ठीक से, वो बात अलग है। लेकिन आपने किसी पर्टिकुलर सेक्टर में या पर्टिकुलर सेगमेंट में इन्वेस्ट किया है तो ऐसे में हो सकता है कि वो सेक्टर या वो पर्टिकुलर सेगमेंट उस वक्त पर परफॉर्म नहीं कर रहा हो, तो फिर आ, उस गिरावट में आपका लॉस हो सकता है यदि आप लॉस बुक कर लेंगे। तो मुझे लगता है कि यहाँ पर आपको स्मॉल कैप में एक्सपोजर कम करना चाहिए और आपको लार्ज कैप में एक्सपोजर बढ़ाना चाहिए। ये कहिए कि आपके पास तो खैर लार्ज कैप है नहीं, तो आपको लार्ज कैप फंड अपने portfolio में ज़रूर ऐड करना चाहिए ताकि आपके portfolio में थोड़ी स्टेबिलिटी भी आ, बनी रहे। फंड सभी अच्छे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, लेकिन जैसा मैंने एक्सप्लेन किया आपके portfolio में स्मॉल कैप का एक्सपोजर बहुत ज़्यादा है, लार्ज कैप मिसिंग है, तो आपको portfolio में लार्ज कैप फंड्स ऐड करने चाहिए। और इसके लिए आप जैसे Aditya Birla Sun Life Nifty 50 equal weight index fund इसे शामिल कर सकते हैं, या फिर ICICI Prudential Nifty 50 index fund, इसे आप कंसिडर कर सकते हैं। तो एक passive large cap fund consider किया जा सकता है। और बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जब पूछा है चंदना मोहंती ने। चंदना जी, आपने बताया कि आपके पास है ICICI Prudential business cycle fund, जहां पर टेन थाउजेंड रुपीज़ की शायद एसआईपी चल रही है, और ICICI Prudential blue chip fund है, ये एक लार्ज कैप फंड है, वहाँ पर भी फिफ्टीन थाउजेंड और Mirae Asset emerging blue chip fund, जो कि अब Mirae Asset large and mid cap fund इसका नाम हो गया है, वहाँ पर टेन थाउजेंड पर मंथ। हाँ, ये आपने कहा है कि एसआईपी चल रही है, फिफ्टीन ईयर्स का आपका नज़रिया है। तो देखिए, आपके पास एक लार्ज कैप फंड है, एक आपके पास में large and mid cap fund है, और एक बिजनेस साइकिल फंड है जो कि एक थीमेटिक फंड है, और स्मॉल कैप आपके पास नहीं है।
और आपका नज़रिया फिफ्टीन ईयर्स का है तो वैसे तो खैर इस वक्त पर मैं स्मॉल कैप में बहुत ज़्यादा तेज़ी नहीं आ, देख रहा हूँ। अभी उम्मीद है कि कुछ समय के लिए आप यहाँ पर वैसी तेज़ी नहीं देखेंगे, पर फिर भी लॉन्ग टर्म की बात हो तो आपके portfolio में स्मॉल कैप और इंटरनेशनल फंड्स ये भी होने चाहिए। तो समय के साथ आप इन्हें इंक्लूड कर सकते हैं। और यदि हम कैलकुलेट करें कि 12 परसेंट के सी पर कितना पैसा बन सकता है 15 साल में 35,000 की एसआईपी के साथ 1.67 करोड़ रुपीस की आप उम्मीद रख सकते हैं। और यदि आप 10 परसेंट से स्टेप अप करें अपने portfolio को, जो investment अमाउंट है उसे ईयर आफ्टर ईयर 10 परसेंट से बढ़ाते रहें तो फिर फिफ्टीन ईयर्स में 2.90 करोड़ रुपीस इकट्ठा हो सकते हैं लगभग। तो आपको बिल्कुल यहाँ पर स्टेप अप करना चाहिए और साथ ही स्मॉल कैप और इंटरनेशनल फंड को भी अपने portfolio में शामिल करना चाहिए। आ, ये मेरी राय है। जब लॉन्ग टर्म की बात होती है तो large cap, mid cap, small cap, international fund सब कुछ आपके portfolio में होना चाहिए। और इस वक्त पर जो फंड्स आपके पास हैं वो बेहतरीन फंड्स हैं, इनके साथ आप ज़रूर बने रहें। All the best to you. अगला सवाल जो मैं ले रहा हूँ ये पूछा है प्रशांत जी ने। प्रशांत जी, आपने बताया कि आपने investment स्टार्ट किया है 2018 से और 12 साल में 4 करोड़ का आपका गोल है और एक्सिस ई एल एस एस में आपने 2000 की एस आई पी की हुई है, H S B C mid cap fund में 4000, Mirae asset large cap fund में 2000, पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में 5000, क्वांट स्मॉल कैप में 3000 और साथ ही S B I hybrid fund में है 1000 पर मंथ की एस I P. और आपके पास 11 लाख रुपए ऑलरेडी इकट्ठा हो चुके हैं और आप जानना चाहते हैं कि फंड्स कैसे हैं, तो सबसे पहले तो मैं कहूँगा कि जो Axis E L S S tax saver fund आपके portfolio में है आ, उससे आप निकल जाएं और अपनी एस I P वहाँ पर बंद कर दें। उसके बजाय यदि आप Mirae asset tax saver fund को कंसिडर करेंगे तो बेटर है, या फिर Parag Parikh tax saver fund, Motilal Oswal tax saver fund, ये फंड्स कंसिडर किए जा सकते हैं। बाकी आपके portfolio में large cap, mid cap, small cap सभी तरह के फंड्स हैं, तो आप बिल्कुल इन फंड्स के साथ आगे बढ़ सकते हैं। और जहाँ तक बात है आपके टारगेट की, तो मैं बता दूं कि 17,000 की एस I P अगर 12 परसेंट के सी ए जी आर पर कैलकुलेट करें तो ट्वेल्व ईयर्स में करीब 52 लाख रुपीज़ इकट्ठा हो सकते हैं। और वहीं जो 11 लाख रुपए ऑलरेडी आपके पास एक्युमुलेट हो चुके हैं उसे भी हम कैलकुलेट करें कि 12 परसेंट के हिसाब से ये ग्रो होंगे तो करीब 43 लाख रुपीज़ यहाँ इकट्ठा हो सकते हैं। सब मिलाकर 95 लाख रुपीज़ इकट्ठा होने की उम्मीद है ट्वेल्व परसेंट के सी पर। आ, लेकिन आपका टारगेट है फोर करोड़ का तो आप काफ़ी दूर हैं टारगेट से आपको अपने investment अमाउंट को आप काफ़ी बढ़ाना पड़ेगा। आ, मैं यदि कैलकुलेशन की बात करूँ तो यदि सेवेंटी फाइव थाउज़ेंड रुपीज़ की एसआईपी हो पर मंथ की और साथ में टेन परसेंट से स्टेप अप करें एवरी ईयर तब जाके चार करोड़ रुपए इकट्ठा हो सकते हैं बारह साल में। तो गैप काफ़ी बड़ा है, जितना अमाउंट हो सके उसे आप बढ़ाइए और साथ ही यदि आप जो टाइम पीरियड है ट्वेल्व ईयर्स का उसे थोड़ा बढ़ा देंगे तो फिर आपके लिए गोल को अचीव करने में आसानी होगी। और तीन लाख रुपए जो अभी आप इन्वेस्ट करना चाहते हैं लमसम में उसके लिए मैं कहूँगा कि आपको इसे लार्ज कैप फंड में ऐड करना चाहिए। आपके पास मेरे ऐसे लार्ज कैप फंड है, उसमें आप ऐड कर सकते हैं और साथ ही थोड़ा पैसा पराग पारिख फ्लेक्सी कैप फंड में भी ऐड किया जा सकता है, क्योंकि अल्टीमेटली उसका भी जो एलोकेशन है वो काफ़ी लार्ज कैप में है। तो आप इन दो फंड्स में इस पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। All the best to you. हम बढ़ते हैं आगे, लेते हैं अगला सवाल जो पूछा है पटेल जी, आपने ने अपना portfolio शेयर किया है। आपके पास है Nippon India small cap fund, जहां पर three thousand rupees per month की एसआईपी हो रही है। निप्पॉन इंडिया ग्रोथ फंड में टू थाउजेंड रुपीज़ की एसआईपी, ये है mid cap fund. Parag Parikh flexi cap fund में two thousand, S B I small cap fund में three thousand, small cap fund दो हैं आपके पास। H D F C mid cap opportunities fund में थ्री थाउजेंड, यानी कि दो मिड कैप भी हैं। अच्छा, एक और स्मॉल कैप है टाटा स्मॉल कैप फंड। तो आपके पास तीन स्मॉल कैप फंड हैं, दो मिड कैप फंड्स हैं और एक फ्लेक्सी कैप फंड है। तो आप 20 साल के लिए इन्वेस्ट करना है आपको। और देखिए फंड्स सारे अच्छे हैं, इसमें कोई शक नहीं है, आ, बस इतना है कि स्मॉल कैप में एक्सपोजर ज़्यादा है, तो मार्केट में अप्स एंड डाउन्स होंगे, वॉलेटिलिटी होगी, तो उससे आप घबराएं नहीं। और जब मार्केट में गिरावट हो और आप देखें कि आपके portfolio में काफ़ी गिरावट है, तो फिर उस वक्त पर निकले नहीं, डटे रहें। यदि 20 साल तक आप बिल्कुल रुके रहेंगे तब ये portfolio अच्छा है और आपको इसका लाभ मिलेगा। अब लेते हैं आज आखिरी सवाल जो पूछा है अरुण कुमार जी ने। अरुण जी, आपने बताया कि आप thirty thousand rupees per month की एसआईपी कर रहे हैं। आपके portfolio में है S B I Magnum small cap fund, जहां पर फाइव थाउजेंड रुपीज़ की एसआईपी है। टाटा स्मॉल कैप फंड में three thousand, Canara small cap fund में one thousand, D S P small cap fund में two thousand, P G I M India mid cap fund में वन थाउजेंड, Mirae Asset large cap fund में two thousand, Nippon India growth fund में टू थाउजेंड। क्या ठीक रहेगा? अच्छा, आप शायद ऐसा लग रहा है कि आप करना चाह रहे हैं, आपने किया नहीं है, तो फिफ्टीन ईयर्स का आपका नज़रिया है। पहली बात तो फंड्स कम कीजिए, इतने फंड्स की ज़रूरत नहीं है आपको portfolio में रखने के लिए। आप एक लार्ज कैप, एक मिड कैप, एक स्मॉल कैप और एक इंटरनेशनल फंड को शामिल कीजिए।
वो बेहतर होगा। लार्ज कैप में मेरे एसेट लार्ज कैप फंड चुना है आपने, ठीक है, आप इसमें एसआईपी कर सकते हैं। मिड कैप के लिए निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड बिल्कुल अच्छा है, इस फंड में आप एसआईपी कर सकते हैं। तो Nippon India growth fund mid cap, Mirae Asset large cap fund, साथ में स्मॉल कैप फंड आपने बहुत सारे चुने हुए हैं। इनमें से मैं कहूँगा यदि जो आपने सेलेक्ट किए हैं उनमें से एक करना हो तो निपॉन इंडिया ग्रोथ फंड मेरे हिसाब से अच्छा रहेगा, या फिर Tata India small cap fund को कंसिडर किया जा सकता है। तो आप या फिर आप दो स्मॉल कैप फंड में भी डिवाइड करके चल सकते हैं, लेकिन अमाउंट बहुत ज़्यादा ना हो। और साथ में एक इंटरनेशनल फंड को आप शामिल कीजिए portfolio में, वो यहाँ पर कोई नाम मेंशन आपने नहीं किया है। इंटरनेशनल फंड की कैटेगरी में ICICI Prudential US blue chip fund या फिर ICICI Prudential Nasdaq hundred fund, इनमें से कोई एक फंड कंसिडर किया जा सकता है। तो इस तरह से यदि आप 15 इयर्स की बात कर रहे हैं तो आपके पास में आ, सभी तरह के मार्केट कैप वाले फंड्स हो, साथ में इंटरनेशनल एक्सपोजर भी हो, तो ये अच्छा रहेगा। All the best to you. तो आज इस video में मैंने कुछ प्रश्नों के उत्तर दिए, मुझे उम्मीद है कि जानकारी आपको पसंद आई होगी। आ, अपने सवाल और सुझाव इसी तरह से आप कमेंट बॉक्स में पोस्ट करते रहें और इसी के साथ मुझे दीजिए इजाज़त। अगले video में फिर आपसे मुलाकात होगी। Thank you, जय हिंद।
Mutual Fund निवेश बाजार जोखिमों के अधीन है। योजना से संबंधित सभी दस्तावेजों को ध्यान से पढ़ें।